पांप मार्म jedem और अब जाएब नोगे कैसे हैं आप समूने करता हूं सब छिक चाह होगे मेरी दौाहिए आप मेशा थे रहें मुस्कुराते हैं अंग हमें अपना जिहाते रहें अब मेरा नाम आम आप सुंकी सत है और लास डे हिंग बैंकलारो अर देखिए बहुत ही टाइम से लगता है विजए पैंगलारो लिए हुआ था रोज ही मैंने के वीडियों बर बटाथे डालते ते लेकिन बाव इकमाल और और देखते हैं और देखते हैं कि अभ वो कहाँ पे जा रहे हैं पहले मिलके देखते हैं यह विडियो फिर उस्सफर पर देखिएगा और अगर आप हमारे चानल पर नए है gebracht को लाइक कीजिए अगर आज तक ये ट्राई नहीं किया पुनित राज कुमार, बहुत ही अच्छा कोई ईूमन जाने का भी टुटेंटे, आने का भी टुटेंटे अरे भाई यह कहां पे आ रहा है, ओ भाईया, यह देखो यह गोल्ड की शॉप ओ यार रिको स्की है भाई अब आरा तिली तक का उड़ात समय लगभग 2 गंटे और 20 मिनट रहेगा तोड़ा से एमोशनल हूँ मैं सलाम, नमस्ते, साश्रियाकार भाईयो इसो पेरे भी से देख रहे हैं आप, एमपायर, इस फूड की एमपायर है यहां पे भाई, फास फूड, डेसी फूड, ग्रिल फूड, ब्राणिया, हर चीज अवेलेवर है काफी लोगों ने सजेक्स किया है कि यहां जाएं, खाएं और उसका रिवियू करें तो देखते हैं अंदर क्या है, क्या मिल रहा है बच्चे, फैमिलिया, बड़े, बूरे, तो आज है, कुछ ट्राइ करते हैं, अब फिर आपको बताते हैं वाईश, राने टकीवी हैं, मतन की दो, माल तियार है, मैं कहा या पगड़ ले बंदा खाबे के लिए लेकिन यार एक या दो बंदों के लिए बहुत जादा इनफ हो जाएगा, बच जाएगा या तो अपने दोस्त जो यहां पर जानने वाले उनको लेके हैं तो यह यार ग्रिल चिकन चेक करें, वह, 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 मसाले वाला, कम मसाले वाला, हर तरह का मौझूद है यह तो हमें पता ही नहीं था, तो आप देखनें कितनी ग्रिल आइटम्स भी हैं, तो चलें कुछ और ओर करते हैं, यह हम बात के लिए रखते हैं, अभी हम इनकी कोई एक दो स्पेशल आइटम और करते हैं तो इनका मेन्यू बहुत ही बड़ा था, जिसमें इंडियन फूर्द और आपका काउंतिनेंटल फूर्ड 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 और फास्ट और चाइनिज फूर्ड तो चॉर्य नहीं आता कि कहां से शुरू करें और खातव करें उनने इनकी एक ड्रिंक मिंट मार्गरेटा ओडर की जो के फॉरन ही आ गई सबसे पहरे बहुत दे दी इसका नुपसान फाइदा भी है रुपसान भी है नुपसान यह है कि बंदा जो पाना कहता है तो सब खत्र हो जाते हैं कहरे इसको बचा के रखेंगे बहुत मज़ेगी बहुत अच्छी है थे चाह भी फ्राइड राइस आगे हैं इनके चिकन फ्राइड राइस यार मेरे फेवरेट है फ्राइड राइस तो इसका रिव्यू में आपको बड़ा बेहतरीन दे सका क्वालिटी जो चाबलों की आ है आए रहा है, ऐ खुश्भू जो आ रही है, बला आ रही है। लेके मसाले जो हैं, इसमें जो भी इन्होंने इन्दीज्बेश आ लें हैं, अबड़े खिले खिले नगर आ रहे हैं, आपको ये वेडिटेबल दारी भी है, ये चिकन डाला हुआ है, नबर डास। तो साथ हमने हमागे हैं एनों के ग्रिल चिकन तोड़ा सा ये यार इनकी लैग है जो के ग्रिल होती है नहीं देकते हैं और ये फ्राइड रईस आग मुझे दो बड़ी पसंद है पहले हमें आपको बताते हैं ही है ब?il टीस बढ़ी benevolence है, बड़े fresh से लग रहे हैं बिल्कुल ड्राइ नहीं है, बिल्कुल टेंडर हुआ हुआ है, जबर्दस अब इसको फ्राइड राइस से साथ काते है बिल्कुल डीस यार, बड़ा फिट के समाइक और कॉमिनेशन है, बाइट खाके देखों चिटनी के साथ है, इनके ग्रिल्ल चिकन के लिए इस सपेशल जो है, एक साथ में ने प्यास का के तकलूफ ही किया है प्यास का भाई, बाई, बाई, सो नाइस आफ देम, इननोंने का क प्याज और दे सकते हैं लेकिन नहीं है तो भी इंका special sauce और grilled chicken तो भारा से sauce के साथ थोड़ी प्याज I was right, यह minty sauce है यह वारा तस्टम से बभाई यह तो यह मैंने जब यह देखा नहीं इनके इतना menu इतना बड़ा है तो पड़ा मुश्किल होता है चीजों का standard मेंटें रखना है लेकिन जो इन्हों ने एक हमने को चाइनीज चीज मुआई यह फ्राइड राइस में चाइनीज है एक ग्रिल देशी मुआई एक और उने का fast food मुआई तो यह दो पे तो नमबर इनके पूरे है तो बड़ा मुश्किल होता है वह मेंटें रखन सब्सक्राइड बुड़ी आप जबरदसते हैं जब भी आप इंपायर होटन आए यह चीज़ें आप जुरू ट्राइ कर सेंगे लौभाई यहां पे उन्होंने रिके मेंट किया है हमारा क्रिश्पी सेंडवेच इसी करी KFC टाइप का अंतर उन्होंने उटाला हुआ है तो है लेटस है बड़ी फ्रेश बन है तो खाके देखते हैं कैसा है फिर आपको बताते हैं रेक्मेंट किया है मैरेजर में क्रिश्पी चिकन इसके साथ जो कंबिनेशन है कमार ही लग तो मुझे लग ना था शाहिए इस पर थोड़ा सा कंप्रमाइज होगा थेस में नहीं बहुत ही मज़े था बहुत ही जबना तो साथ साथ एक सिप फ्रेश नहीं का हो जाए यार पता दी कितरे लोगों को ये कंबिनेशन बसंद है या नहीं फ्राइड राइस के साथ फ्राइड चिकन आज से नहीं कोई 15-20 15 साल से टीज मेरा फेवरिट तो आज मैंने बैंगलोर में भी होई महुआ है देखते हैं का फ्राइड चिकन कैसा है और फ्राइड राइस तो गोडाओ 10 आउट आफ 10 है वे हम अपने और फ्राइड राइस लेंगे पहले खाली चिकन प्राइड राइस के साथ आप यह देख सकते हैं यार चिकन की जो क्रिस्पी नैस उससे क्वालिटी पता लगती है और साथ यह जो मायो दी है नो में कमाल अबे तो पहले खाली कहते हैं घूसिए आगा है यह तो गरम कॉलिटी यह दिख आए है यह उता है यह पर से जितना क्रिस्पी अंदर से इतना जूसी होना चाहिए तो अगी क्रिस्पीनेश देखें इसकी उपर से निघ्टा सा काते रम है चमम्मट से तोड़ते है ओए-ओओ धुँआ निया न इनका यह ठाइम जुरूर लगाते हैं सर्वी में लेकिन इनकी यह है कि बिल्कुल त्रेश देंगे आपको, ऐसा नहीं कि तोड़ा से मायो लिया हमने, वही होई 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 होई, थोड़ा सा राइस, थोड़ा सा क्रिस्पी चिकन, यार यह बहुत ही बला ह मेरा यह आल टाइम फेवरेट कम्बिनेशन है नहीं या इतना मैं एक्सट्रेक्ट कर रहा था उसे बहुत उपर की गेव है जिन लोगों ने आज तक यह ट्राइड नहीं किया फ्राइड राइस, फ्राइड चिकन, पायो नीव उन्होंने भाई समझें एक बहुत फी बड़ी चीज मिस करती है तो प्लीज मेरे कहने पर कहीं से अच्छे फ्राइड राइस कहीं से क्यों, उंपायर से क्यों अगर आप आप बैंगलोर के आसपास रहते हैं तो भाई ये चीज ट्राइक करने वादी बनती है तो हमने इनकी तीन टाइप की चीज़ें फास्टू भी देख लिया, चाइनीज भी देख लिया, बर्गर भी आपके सामने देखा और डेसी एक क्रीब चिकन भी तीनों आउटसेंड़ी तो अगर आप कोई भी चीज पसंद करते हैं तो फिकर ना कीजिए, यहां पर आपके आप खा सकते हैं द्रेंट भी चार थीज लेविक खाना था इनका बहुत बज़ेदार था नो वंडर कि कितना रैश्क्यू है तो भाई एक तो प्राइसीज भी ठीक है सर्वेस, आउटस्टेंडिंग और हर तरह की चीज मौझूद है इवन शेक्स और आइसक्रीम और फालूदा मी मौझूद है तो भाई उमीद है आपको इस वीडियो बहुत पसंद आई होगी बैंगलोर आएं, किसी भी तरह का फूड अगर खाना है इस अम्पायर होटल का आप लाद भी विद करें कमानली वाला है, यह जगा जगा पर है आप बैंगलोर में आप उनलाइन सर्च कर सकते हैं भी बैया, जा रहे हैं बैंगलोर छोड़के अनेरा है गाड़ी में शाहिद आपो कुछ नगर आ रहा हो रात का टाइम है दिखाते हैं आपको थोड़ी सी बैंगलोर की सड़के पतनी जिंदीगी में आना हो या ना आना हो सुरेष भाई, आपको क्या रखता है क्या नामें सुरेष है ना? राजेष भाई राजेष भाई आना होगा के नहीं? आरवा होगा सब्सक्राइब क्यों नहीं होगा चुनियो रहिसा है एक बर देखके गए तो दोबर आ फिर कीच के लाएगा अच्छाइब भाई बहुत पॉजिटिव है किया है आना होगा एक दफा जो बैंगलोर आता है वो छोड़ता नहीं है बैंगलोर पुनीत राजकुपार ना सिर्फ बहुत बड़े एक्टर थे बलके बहुत ही अच्छे इंसान भी थे क्योंकि उनके इस दुनिया से जाने के बाद जो लोगों के दिलों में उनका मैंने मुखबत और प्यार देखा भाई वो अन्बिलीव है बैंगलोर एरपोर्ट का विजिट मैंने आपको करवाया था मुझे तो अब तक जितने एरपोर्ट भाई है दुनिया में गूमा हू उजया मुझे अच्साथ हाँ अब अधर गया अभी तक अवर अब पार करें तक जैसा बनाया हूँ तो जैसा बनाया होआँ क्या बात बाद और यह टूल आ गया एरपोर्ट कितना है भाईए घम कितना है खेशे तोल कितना है तोल कितना है the 80 80 110 60 ओ अच्छा लग इलागए जाने का 110 आने का 160 अच्छा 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 आच्छा 110 और 60 यार यह बड़ी अजीब इसी बार है ञाने का उसी रोड पे और है रहरा आने का उसी रोड पे और है वाइए इसकी क्या बजा है बही है यह यह उफ्झा tomar अच्छा पाफर है और कैश अले को कैश ओला या कैश वाला को 220 और जुर मुसको फाइन है उसको फाइन है जाने का भी 220 याने का भी 220 ओट कैया या इंए भूट है यह लगे है यह की बंदेगे, यह क्या है? तो स्ट्रेट हैट्रवाद आनकपोरे खाया लेफट गहता है यह एरपॉट को नहींदे है तो बया यह देखें यह दखें यह दोट की तरफ रहा दमाँ और ये बहुत ही खुबसूरत इन अरिया बनाया है वाई एरपोन का ये देखे ये जो साइड है जो लास ते तकरीबन 20-25 मिनट से मेंगलोमी चल रही है ये बिल्कुल ही एक अलग साइड है जहां पर हम पिछले तीन हफ्ते से फिर रहे हैं वहां पर ट्रैफिक थी कि नोड़ इंजॉए है वहां सबसे आदा खाना था लोग थे और टूरिस्ट अट्रैक्शन ती अरे भाई ये कहां पर आ रहा है वह भाईया ये देखो यहार रहे रिवर्स मारा है लेकिन भाईय कोई टकर मार दे किसी बेर क्या होना है ती टू जा रहे ना भीया है अच्छ ये देखो भाई भार जिवर्स भाईया जीका ये एख और ये लेक ऐना ये एंज बेहार राधा है तने फब्सूरत है एसे तो फुट्ण एड़ की शॉप थे शॉप ये जगाँ अबात च्रा खानों क्या बाद़ हो बाह दी है किद्र प्रोण है मैं किसना नेया है ना ये अज़े की बात ही है कि सारा वो बैम्बू से बनावाई इसको इसको निजाइन किया है बहुत ही खुबसुर चलो पर अंदर जाके आपसे मिलते है तो बैस्ट चीज है कि यहां कम से कम ट्रॉली फ्री है और बहुत ही जबरतस जहां पर गाड़ी पार करते हैं वहीं पर देख इंडोर एरपोर्ट के अंदर भाई चेक करो वहीं जो इंटर्डेस्टन ता उसका अपना लेवल था और बॉनेस्टिक का अपनी लेवल है भाई यह ता बुछूरत कि मैं ग्रीम बनाव है यह असली है यह मुझे लग रहे हैं यह बहुते हैं पर यार यह बसली है भाई क् जंगल लुक दीजिए भाई का था कि मैं अभी इसको शोड़ के जाना पड़ रहा है एर इंडिया का आपको फिर चोटा सा रिव्यू देंगे जीश में और अपने सफर के बारे में बताऊंगा कैसा सफर रहता है मेरा बैंगलोर से दिल्ली तक का तो अनॉस्मंट होने लेगी जी यह फ्लाइट डिले होना पड़ा है हमारा दिली तक का उड़ात समय लग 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 दो विंटे और 20 बिनिट रहेगा कप्तान राहूल संग्यानी कमान में है और फ्लाइट टेक में उटके साथ फर्स्ट आपसर गिरीश वर्मा है मेरा नाम सकीदा चौतरी है और मैं आपकी कैबिन एक्ज चीज कैसी है तो भाई इस दफ़ा बन नहीं था बेसिकली प्रॉपर एक प्राठा दिया वा था जो कि देखके बहुत ही अच्छा रगा साथ में बहुत ही मज़दाद एक डिजर्ट था ये शायद सैलेट सा दिया वह और साथ एक योगर्ट पी थी बहुत अच्छा रग अच्छा एमीद तो बढ़ी जब कंटेंडर की लिड़ खोली तो अंदर बहुत ही मज़दार मसाला राइस थे और एक करी मौझूद थी तो करी को आप बेशे करी राइस से भी खा सकते हैं और प्राठे से तो मैंने राइस और प्राठे दोनों से खाया तो बढ़ी मैं कह स बैटर लेगी थी जो मैं को लंबो से दिल्ली आया था बैंगलोर से दिल्ली खाने वाइस उसके बहुत जादा बैट थी वो खाना शेरिलंका से बनाता शाहिद इस विज़ा से इतना टेस्टी नहीं था तो बैई दिल्ली में बाहर आते ही अक्षे और अमीत आथ बेख से है थैंक्यू सो मच भई इतना प्यार देने के लिए बैंगलोर को छोड़ दे है थोड़ा सब्मोशनल हूं बहुत अच्छा लगा तबहुत मज़ा और अच्छे लोग है थैंक्यू सो मच होई अनाव थे ज़ग है क्या बाद़ जी बैंग एक पाकस्तान इन्डिया में है इसने बैंगलोरो मेरा خ्यात है एक महीने ही लगा दिया है बहुत सारे वीडियो के इसयो था देखते हैं, और हमें भी भात पसंद हैे खास करके जो उसकी सिस्फाई है और इसका ग्रव्यलमेंट है और हर तरफ ही बेस्तरी गलियां बजार और साफ सुत्रे और एक रिच सिटी के तरह बेंगलोरो नजर आता है और वहां पे जो शॉपिंग ब्लाजा वहां पे ब्रेंट हर तरह के खाने बीजिए आप देखें यह इतना बड़ा एक रेस्टोरेंट था जहां का उन्होंने रव्यू दिया लेकिन प्राइस बिल्कुल रिजनेबल और नॉर्मल प्राइसिंग यह सबसे अच्छे बात होती है कि आप आए भी खाएं भी एंजुए करें सारा कुछ लेकिन प्राइसिंग आपकी जेट पर हैवी ना पड़ें तो बहुत ही जबदस्ता आज का जो विलोग है बिंगलोरो छोड़ा अब दिल्ली आ लेकिन देखें हमने जरूर है क्योंकि इंडिया से कोई ऐसा भी वीडियो आता है तो हम देखतें जरूर है उसको और तो कि उसकी पसंदिद्गी का लेवल एक अलग है क्योंकि उसमें हम तुद देख रहे हो थे कि जो गलिया है जो बजार है और मज़ा आ जाता है उन सब देखें आज मी देखा बहुत ही खुबसूरत एरपोर्ट बहुत सारा जो सड़कें जहां से वह आ रहे हैं थे एरपोर्ट के लिए बहुत ही क्लीन हाईवे बना हुआ था और बेहतरी तरजें तामीर सड़कों का जाल बिचा हुआ हुआ है इसी तरह का है पूरे भारत में और यह बदलता हुआ भारत है और पाकिसानी की नजर से तो और भी अच्छा रखता है बिल्कुल आसे देखें कि वह फूर कर रहे हैं उन्होंने फूर सब्सक्राइब बंगलोरों की किया है अक्सर्म हमने ज्यादा वीडियो जो है इनकी देखी है तो इन्होंने जो भी व इस दिखाई और खागे रुवीव दिया कि यह चीज देखें एक चीज को यह एक्स्प्लोर करते करते जो आए नहोंने नोरों महीं देख्रें पर एक नमा लगा दिया और आप दिल्ली में आये हैं तो आप दिल्ली कुब करेंगे लेकर देखें वह एरपोर्ट का लोक जै की नदर आती है जहाएिक्स पाइव आपकी नदर आती है यह साहाइब नदर आती है यह चीजद ओके जो मुशी भाई की वीडियों में और पहले ब्रहार भाई की वीडियों देखते हैं अब जितने पी उन्होंने बड़े रेस्टोन दिखाएं उन्हों का मेन्यू इतना बड़ा है बड़ा इतनी ज्यादा है कि बंदा खाने के लिए जाता रहे तो मेरा ख्याल है एक रेस्टोन के जो हैना वो सारी आइटम चेक करने में एक मीना लग जाए इतनी इतनी आइटम हैं वहां पर रश भी देखिए आज करके आज का जो था उन्हों बहुत ज्यादा उनका था तो यही चीजी है कि अब देखिए कि उन्होंने अपनी तरफ से क रहे हैं धरीन फेमित्टेमित्टिन और पर बहुत जबतरुन था और मुझे सबसे वेंटरी आप देखिए कि बेंगलोरो का एयरपोर्ट था भाईया से के बिकुल बेतरीन एयर्पोर्ट और परदेखिए और वंकि यह बोर्ड़ों के शयान ओने शान क्या बाद है जो ची जो फूड स्टाइल है वो मैं भी पसंद करता हूं मैं खुद बहुत ज़्यदा फूड ही हूं वैसे तो हर तरह कहीं जो मज़दार खाना है मुझे अच्छा लगता है लेकिन ज्यादा तरह बच्चे पीजा बर्गर और यह वह इस तरह की चीज़ें ज्यादा शौक से खाते हैं तो हमें भी जब कभी मौका मिले तो आप अगर हमारी में मानवाजी करें तो इसलिए आपको बता है तो इन चीज़ों का ख्यार कियेगा तो चलिए जी आज की वीडियों के नहीं इतना ही अच्छा लगे लाइक करिए चैनल को में सब्सक्राइब करिए मिलेंगे एक औ और वीडियो में तब तक के लिए आला अबेस्ट